कि टेकनो स्पार्कD पॉयासे येश कि बहुत लंबा नाम है कि नमसकार दोस्तों बहूट बहुत वागत थे आपको टेकनो स्पार्फद ने आ चुका है और यह का मतलब वहता है धालग कर बने न समझजे गा कि बहुत लैट वेटेड से या बिल्कुल हलका है, हलका का मतलब हो सकता है कि इसका टेकनिकल स्पेस्परमेशन भी हलका हो बात करेंगे डिजाइन डिस्प्ले बारे जानेंगे कैसा है यह फोन, क्या है आपके लिए फिट है तो सबसे पहले करते हैं इसका डबबा खोल तो यह है टेक्नो इसपार पावर टू एयर और यह सबसे बड़ा जो हाइलाइटेट पॉइंट है वह है छेजार एमेज की बैटरी है तो बहुत सारे सेंसर भी दे रखें और जो प्राइस है यहां पर मेंचन है नौजान नौ सिनिनावी रुपे लेकिन एक्ट्वल में यह प्राइस पुड़ी कम है ओनलाइन तो सबसे पहले करते हैं इसका डबबा खो और यह मोबाइल फोन नो डॉट बहुत ही बड़ा मोबाइल है यह बहुत ही हुज है और यह बिलकुल हाथों में वैसे फिट आ रहा है बैक डिजाइन भी यह मुझे बहुत बढ़िया लग र सब्सक्राइब की वारंटी है यह कार्ट भी हटा देता हूं गूगल एसिस्टेंट दे रहा है इसके अंदर में और यूजर मैनुवल है यह बहुत बढ़िया लगा और बिलकुल हलका है पहां पर आपको मिल लियाता है माइक्रो यूएसबी केबल है इसके साथ में और यह यहाँ पर्याँ आपको यहाँ चार्जर आपको कौन पर मिल लकौज भी आपको दोने न हें और इसके साथ में इस पुछ बी नहीं और यह है और यहाँ यह यहाँ चैनलर से और Google Assistant बटन है और साथ में आपको Seam Tray और Micro SD का दे रखा है slot तो आप दे सकते हैं यहाँ पर आपको दो Seam Tray और साथ में SD card के लिए slot दे रखा है और इसको फिर औंग करते हैं और Setup करते हैं फिर Setup करने के बाद आपको सारी चीजें बताता हूं तो कर लिए हमें इसका डबबाख हो तो सबसे पहले बात करेंगे Design और Display के लेके Rear Side का जो Design है मुझे बहुत बढ़िया लगा जो Color Combination है बिल्कूल Sparkling Color है बहुत अच्छा लगएगा आपको देखके और Polycarbonated Body है और जो Camera का डिजाइन है Rear Side में आपको rectangular shape मिल जाता है और Camera की Placement बहुत अच्छी है और बहुत ही Premium Quality की लगती है यानि आपको देखके नहीं लगता है कि यह 8.000 रुपे का यह Phone हो सकता है अब आते हैं Front की तरफ Front में आपको Dot Note Screen मिल जाती है और बहुत बड़ी Screen Size है 7 Inch की Screen Size बहुत ही है अगर आपको Game खिलना पसंद है Online Classes करते हैं और अगर आप यूटूब वीडियो देखते हैं वीडियो एडिटिंग करते हैं तो बड़े Screen Size में आपको बहुत मजा आएगा थोड़ा सा Heavy Feeling यरूर होती है लेकिन अगर आपको Screen Size बड़ी अच्छी लगती है तो मुझे लगता है कि आपको फोन पहली नजर में पसंद आने वाला है बहुत बढ़िया लगेगा आपको यह स्क्रीन साइड इसके अंदर में 3.5 एमेम का अगर आप इस स्पीकर पे मिजडिक सुनना ज्यादा पसंद करते हैं या फिल्मे दिखना ज्यादा पसंद करते हैं तो यह आपको बहुत मजाने वाला है बिल्कुल इस्टूरियो sound quality है बहुत अच्छी है और मुझे लगता है कि आप earphone के अलावा भी स्पीकर पे बहुत से आप इंज्वाय कर पाएंगे तो इसकी sound quality बहुत बढ़िया है बहुत ही मैजजार है और इसकी थिकने से 9.2 mm लेकिन थोड़ा सा heavy feeling होती है 217 gram तो थोड़ा सा heavy हो जाता है लेकिन screen size 7 inch की हिसाब से देखेंगे 217 gram भी मतलब मैं कहूंगा कि average है तो design and display के मामले में तो मुझे लगता है acceptable limit पे हैं अगर आप game खिलते हैं heavy तो थोड़ा सा lagging होगा लेकिन normal game खिलने में कोई दिक्कत नहीं है मैंने खुद game खिला है और इसके अरावा आपको browsing करने में YouTube वीडियो देखने में और भी थोड़ा सा heavy work करने में या अगर बहुत सारे app अपने background में खोल लखें तो उसमें कोई परिशानी नहीं होगी लेकिन दिक्कत होगी अगर आप बहुत high refresh rate वाले game खिलेंगे या बहुत heavy game खिलेंगे तब आपको दिक्कत हो सकती है थोड़ा सा lagging हो सकता है otherwise थोड़ा सा यह मुझे लगता है ठीक है average है यह processor A22 तो मुझे लगता है कि इस प्राइस पॉइंट की साबसे मतलब बिलोव एबरेज ही कहूंगा मैं इसको इसके अंदर में आपको 3GB कर रहा है मैं 32GB का रॉम का सिंगल ऑप्शन है बाकी दो कलर मॉडल आते हैं और इसके अंदर में Google Assistant का एक सेपरेट बटन दे रखा है रेट कलर का जो मुझे बहु सेंसर मिल जाता है तो आपको दिखाता हूं फेस बहुत ही फास्ट है यानी एक सेंट से कम में खुल जाता है और फिंगर प्रिंट भी बहुत तेजी के साथ कुलता है यानि आधे सेंट में यह फिंगर पिंट्स उनलोग हो जाता है यह बहुत अच्छी बात है इस प्राइश प्राइश के साप से रियर साइट में 13 MP 2 MP 2 MP और यह लेंस है और फ्रेंट में 8 MP तो इसको तो उसकी क्वालिटी में बहुत अच्छी नहीं लेगी लेकिन जो इसका बुके एफेक्ट लेंस है मुझे बहुत बढ़िया लगा और मेन कैमरा तेरे में पिसल का वह भी आक्सेपटेबल लिमिट बे लगा और इसकेंदर में एक चीन मुझे बहुत बढ़ी अलगा, front में dual flush मिल जाता है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये कमाल का मुझे feature लगता है ये चीन मुझे बहुत अची लेगी, night में photography, विडियोग्राफी करते हुए आपको बहुत बजाएगा, जहांपे अगर low light का condition है, तो आप selfie camera में ये चीन कर सकते हैं, ये चीन मुझे बहुत बढ़ी अलगा, तो अब बात करते हैं battery को लेके, तो quality इसके अंदर में बहुत बढ़ी battery है, 6000 image की battery है बहुत बढ़ी battery है, लेकिन इसमें एक problem है ये micro USB charger है और इसमें कोई fast charger नहीं है तो कम से कम 3 घंडे लगते हैं इसको पूरा charge होने में, लेकिन अच्छी बात ये है, कि एक बार पूरा full charge होने के बाद, ये कम से कम देश से 2 दिन निकाल लाता है अराम से, कोई दिक्कत नहीं है अगर आप game नहीं खिलेंगे, तो 2 दिन इसके अंदर में 7 इच की स्क्रीन मिल जाती है इसके साथ में बैटी बहुत बड़ी मिल जाती है 6000 इमेज की, बाकी main camera भी ठीक मैं कहूंगा, front का जो selfie camera है वो मैं कहूंगा, ok type है और no doubt phone देखने में बहुत premium feel होता है, तो मैं कहूंगा, कि 8000 अरपय के साथ से value for money है इसमें कोई doubt नहीं है, तो अब बात करते हैं इस phone का positive है, negative तो सबसे बात करूंगा, negative इसके अंदर में mediatek helio processor जो है A22 मुझे लगता है negative है थोड़ा सा और processor एक stage या दो stage और बढ़िया होना चाहिए था और इसके लावा जो इसका macro lens है बिल्कूल बेकार है तो ये दोन चीजे मुझे सबसे बेकार लगी इस phone की अब मैं बताता हूँ इसका positive point जो सबसे पहला positive point है इसका screen size, दूसरा इसका है booke lens और जो तिसरा है इसका stereo sound quality और चौता है huge betty ये मुझे सारे positive point लगे बाकी negative point भी मने आपको बता दिये तो अगर आउला आप मुझे से पूचेंगे कि 10 में से मैं इसको कितना number दूँगा तो मैं कहूंगा 10 में से इसको मेरी तरफ से 8 number मिलना चाहिए तो दोस्तों आज के वीडियो कैसे लगा आप हमें जरूर बताना कमेंट करके बागी दोस्तों आज मिलेता हूँ विदाव अपना ध्यान लखें stay safe stay happy धन्यवाद आपका दिन शूबो